आज हम लोग G.K के महत्वपूर्ण प्रश्न सुनेंगे और सुनते सुनते हमसे बहुत अच्छे से बनने लगेंगे। भारत के प्रमुख शोध संस्थान तथा खेलों के प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की जो संख्या है उसको आज इस ऑडियो में सुनेंगे और सुनते सुनते हमसे सब आसानी से बनने लगेंगे। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान ये कटक में है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये लखनऊ में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में है। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान ये शिमला में है। आलू अनुसंधान संस्थान ये शिमला में है। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान ये राजसुंदरी में है। केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान ये देहरादून में है। केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान ये देहरादून में है। भारतीय चीनी तकनीक संस्थान कानपुर में है। भारतीय चीनी तकनीक संस्थान कानपुर में है। भारतीय लाख अनुसंधान संस्थान ये रांची में है। भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में है। भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जलगोड़ा में है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान धनबाद में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में है और भारतीय गन, गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग देहरादून में है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग है ये देहरादून में है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान है नई दिल्ली में। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान है नई दिल्ली में। भारतीय मौसम वेधशाला है पुणे में। भारतीय मौसम वेधशाला है पुणे में। रमण अनुसंधान संस्थान है बंगलुरु में। भारतीय राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला है जमशेदपुर में। राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला है वो जमशेदपुर में है। भारतीय पुरातत्विक सर्वेक्षण विभाग है कोलकाता में। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग है कोलकाता में। कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान है अहमदाबाद में। भारतीय चुंबक, चुंबकीय संस्थान है मुंबई में। भारतीय भूचुंबकीय संस्थान है मुंबई में। भारतीय खगोल संस्थान है बंगलुरु में। भारतीय खगोल संस्थान है बंगलुरु में। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है ट्राम्बे में। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है ट्राम्बे में। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान है पणजी में। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान है देहरादून में। भारतीय जो पेट्रोलियम संस्थान है वो कहाँ है? तो वो देहरादून में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये वाराणसी में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये वाराणसी में है। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में है। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में है। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। Tata Institute of Fundamental Research ये मुंबई में है। इंडियन सिक्योरिटी प्रेस ये नासिक रोड पुणे में है। Indian Security Press Nashik road Pune में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में है। केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कोलकाता में है। केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कोलकाता में है। केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर में है। केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर में है। औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र ये हैदराबाद में है। कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र ये हैदराबाद में है। खेलों के प्रत्येक पक्ष के खिलाड़ियों की संख्या जो है वो कुछ इस प्रकार है। बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पाँच होती है। बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पाँच होती है। बैडमिंटन में खिलाड़ियों की संख्या एक या दो होती है। जिम्नास्टिक में खिलाड़ियों की संख्या आठ होती है। कबड्डी में खिलाड़ियों की संख्या सात होती है। रग्बी फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पंद्रह होती है। जो रग्बी फुटबॉल है उसमें खिलाड़ियों की जो संख्या होती है वो पंद्रह होती है। क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। लॉन टेनिस में खिलाड़ियों की संख्या एक या दो होती है। वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या छः होती है। वाटर पोलो में खिलाड़ियों की संख्या सात होता है। हॉकी में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। टेबल टेनिस में खिलाड़ियों की संख्या एक या दो होता है। टेबल टेनिस में खिलाड़ियों की जो संख्या है वो एक या दो होती है। खो खो में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है। बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है। खो खो और बेसबॉल में दोनों में नौ नौ खिलाड़ी खेलते हैं, यानी कि खो खो में नौ खिलाड़ी होते हैं और बेसबॉल में भी नौ खिलाड़ी होते हैं। जो खिलाड़ियों की संख्या होती है वो नौ होती है। फुटबॉल में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। फुटबॉल में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। तो फिर से सुनते हैं, फुटबॉल, क्रिकेट और हॉकी में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। फुटबॉल में भी और क्रिकेट में भी और हॉकी में भी ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। तो ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी फुटबॉल और क्रिकेट और हॉकी तीनों में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। सात सात खिलाड़ी कबड्डी में भी सात होते हैं और वाटर पोलो में भी सात खिलाड़ी होते हैं। बैडमिंटन में एक या दो खिलाड़ी होते हैं, लॉन टेनिस में भी एक या दो खिलाड़ी होते हैं और टेबल टेनिस में भी एक या दो खिलाड़ी होते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये ऑडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट ऑडियो में।